हाई दोस्तो स्वागते आप सभी का रोइट फेजर यूट्यूब चानल में फाइनली पबजी मुवाइल राइट का 0.14.0 का ओफिशल अपडेट आ गया है वीडियो के लास में मैं आप लोगो को बताऊंगा कि कहां से और कैसे आप लोगो डाउलोड करना है अगर आप लोगो अभी तक गूगल प्ले स्टोर में अपडेट नहीं मिला है तो डाइरेक्ट डाउनलोड लिंक दूँगा मीडिया फायर का चिंदा मत करो वीडियो के लास में आप लोगो बताऊंगा कहां से और कैसे डाउनलोड करना है तो फिलहाल में अभी भी मैंने गेम को अपडेट किया इस में बता देता हो क्या बड़े चेंजेस हुआ है वो मैं आप आप लोगों को सबसे पहले बता देता हूँ सबसे बड़ा sad news दोस्तों यह है कि अभी sandhawk map नहीं आया है सिर्फ और सिर्फ wrangle map है अभी भी इसके लावा दोस्तों यहाँ पे कुछ beta लिखावा आ रहा है और मेरी हिसाब से यह beta जो है sandhawk map होने वाला है आने वाले updates में और यह arcade mode जो की war mode है पहले से ही था इसके लावा दो indicate और granates के सारे को मतलब एक limit set कर सकते हो आप सब सब चीज के लिए इसके लावा दोस्तों इन्होंने ओव यह ओके यहां से भी यहां पे बीटा पे हिंदी और उर्दू था बट ओफिशल वर्जिन में हिंदी उर्दू को हटा दिया यह बहुत ही bad news है मुझे लगा था कि हि तक इन्होंने इंप्रूफ किया है background तो आप लोगों पता है 0.12 के बाद completely change कर दिया इन्होंने ऐसा लगता है कि 0.12 से direct 0.15 मतलब तीन update एक साथ दे दिया background में ऐसा लग रहा completely इन्होंने background चेंज किया graphics पी इन्होंने चेंज किया और red zone भी आप लोगों देखने को मिलेगा map में red zone यानि की bombing area जब आप matches खेल हो गया okay so all right guys यहीं बड़े-बड़े changes है background और चेंज हुआ है जो तो मैंने आप लोगों को बता दिया और हमोर्स पी इन्होंने add किया है let's see मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ इमोर्स होना ही चाहिए इमोर्स इन्होंने add कर दिया है मैं थोड़ा से घबरा रहा था कई इमोर्स ना अटा थे भी मतला official version में बड़ इमोर्स इन्होंने add किया that's very good news और गाइस यह सब चीज है बड़े-बड़े चीज वैसे तो मैंने आपको full details में बता ही दिया था हो सकता कल एक और वीडियो बनाओ full details में features के बारे में लेकिन फिलहाल में आप लोगो अगर आप लोगो अगर Google Play Store में update नहीं मिला है तो कहां से download करना है वो मैं आप लोगो बताता हूँ और कैसे setup करना APK और OBB file को यह बता देता है आप लोगो ओके so let's go alright दोस्तो सबसे पहले आप लोगो क्या करना है आपके phone में जो पुराना version है PUBG 1 Lite 0.12.0 उसको uninstall करना यानि कि delete करना आपको अपने phone से ठीक है उसको delete करने के बाद आपको क्या करना यह दोनों files को download करना पड़ेगा मैं जो आप लोगो बताने वालो यह दोनों files एक तो APK 40MB का दूसरा है OBB file जो की 520MB का यह दोनों ही files का direct download link आपको मेरे website www.troydfrazor.com में मिल जाएगा मेरे website का link आपको मेरे वीडियो के इस वीडियो के description में मिल जाएगा मेरे website को open करो और पहला ओला post को open करो उसमें आप लोगो यह APK और OBB file यह दोनों files का download link मिल जाएगा direct download link और यह सबसे पहले दोनों files को download करने के बाद guys आप लोगो APK file जो है उसको install करना है वेट कीजिए जब तक पूरी तरह से install नहीं होता है ओके दोनों ही files को download करके जो भी folder में उस folder को open कीजिए फिर पहले आप लोगो APK file को install करना जैसे install हो जाएगा तो आप लोगो done में क्लिक करना है फिर यह जो उपर वाला file है OBB file जो 520 MB का है इसको यहां से copy कीजिए या फिर move कीजिए औके download folder से फिर back जीए फिर यहां पर आपको एक folder मिलेगा android नाम का इस list में कहीं आपको android folder मिलेगा तो android folder को open कीजिए फिर इस folder को open कीजिए OBB FILDER को UK यहां पर आपको एक folder बनाना पड़ेगा new folder create करना पड़ेगा new folder create करना पड़ेगा किस नाम से create करना पड़ेगा मैं आप लोग को बता देता हूँ okay com.tencent.iglite तो इस नाम से आपको new folder create करना पड़ेगा दोस्तो नाम अच्छे से देख लो com.tencent.iglite यह folder create करने के बाद यह new folder को जो आप लोगों ने अभी अभी create किया इसको open करो यहाँ पर फाइल पेस्ट कर दो जो हमने अभी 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 कॉपी किया था 520 MB का जो OBB file okay बस यही करना यह सब कुछ सारा काम हो गया दोस्तो आप क्या देखो के दोस्तो आप लोगा फोन में pubg1 light जो है install हो गया है तो आप क्या करना आपको simply game को open करना है और आप लोग नोडिस करोगे आपका जो game है वो completely update हो गया है और 0.14.0 official version हो जाएगा और आपका जो पुराना account है 0.12.0 का उसका account से आप लोग को data है वो वापस मिलेगा कि नहीं मिलेगा let's see okay जैसे कि आप लोग देख सकते हो background change हो गया हमारा और मेरा जो dress है वो भी मेरे को मिल गया और मेरा और मेरा levels भी है जैसे कि आप लोग देख सकते हो 44 so guys आप ऐसे pubg1 light 0.14.0 को officially update कर सकते हो APKN OBB bv file का download link आपको मेरे website में मिल जाएगा और हां मेरे website में आपको direct media file का download link दे रहा हूँ कोई भी link shortener use नहीं कर रहा हूँ इसलिए एक like जरूर दीजेगा मुझे पता है आप link shortener से download करने में आप लोगो बहुत परिसानी होती इसलिए मैं जानबुच के link shortener दे नहीं रहा हूँ मेरे को पैसा का इतना वो नहीं है आप लोग खुश रहो है ना मेरे website के link आपको इस video के description में मिल जाएगा मेरे website open करो सबसे पहला ओलो पोस्ट को open करो और वहां पे आप आप लोग जल्दी से इंस्टोल कर लो अगर आप लोगो गूगल प्ले इस्टोर में अपडेट नहीं मिला है तो ओके बाई